प्यारी बच्चों, ऐसा समझों कि माल लीजे अगर आपने इस चेप्टर को नहीं पढ़ा हो अभय माउरिया जी, तो भी आप लगा सको, कर सको डापला प्रभाव नामद लेशन जो की अंतिम लेशन है आपको इसी लेशन पर सवाले लगानी है और इस लेशन में केवल दो सूत रहे और इसकी सवाल एकजामे पूस्ता जरूर है 10-11 प्रशन बोले हैं, अभी सुस्मी एक तरफ से लगवाते हैं, ठीक हैं, तो ध्यान से समझेगा, आ जायेगा, हाँ यहां ध्यान देजिए, ऐसा समझेगा कि सवाल लड़ जाए, इस तरह से पढ़िए जो चीज क्लास में पढ़ा रहे हैं जिमान सुग, घर पे पढ़न पढ़े हैं, तो देखो जड़ा, दाप्तर प्रभाव ध्वन में होता है, और प्रकास में, तो ध्वन में डाप्तर प्रभाव का एक अलग सूत्र है, और प्रकास में डाप्तर प्रभाव का एक अलग सूत्र है, तो दो ही तीन सूत्र हमें पढ़ने हैं, यहां देखो जड V-VO बता V-V-S यही सूत्र है और V का मतलब ध्वानी का वेग अवाब ने जो ध्वानी का वेग दिया है उसको V की जगा पर लिखिएगा V-O का मतलब स्रोता का वेग जो सुनता हो उसका वेग और वियस का मतलब स्रोत जुद्वानी बनाता हो उसका ने एक और बात उन्हें सार यहां तक्यू जंदूर का नाव ये सुत्र बना है कि स्रोत और स्रोता एक ही एक दिशाब में है मतलब ये ऐसे स्रोत है और ये ऐसे स्रोता है ऐसे अब अगर कभी सवाल में कहेंदे कि स्रोत स्रोता से दूर जा रहा है सवाल में कहते तो स्रोत तो स्रोता की उरा रहा है उसके लिए सूत रहे ना अगर स्रोत स्रोता से दूर जा रहा है इसका मतलब यह इधा जा रहा है तो जब स्रोग स्रोटा से दूर जाता रहे तो वी एस को माइनस में लिखना बने तब यहां चिन्द प्लस हो जाए और ऐसे देखो स्रोटा जो है स्रोट से दूर जा रहा है कि दोनों की नाईसर में मुंवी कमें तब रहें कोशन में कहें कि सुरोता सुरोत की ओर आता हो इधर अना रहे तो वह अच्छ जो है पद़ंगें यह दोनों जब एक निसा में मूंप करते तब कसुत राएं चीत्र देखों बनाएं इससे समझेल जोटा एक इस नहीं दीधा जाए तब बदल जाएगा ठीक है और जो नहीं जो इस्तिर है उसको हटा देंगे सूत्र में जैसे काई दिया धौनी श्रोत इस्तिर है तो मैंने विएस रटा देना सूर से विएस जीरो हो गया ठीक है इसे सूत का प्रियोग करेंगे प्रकास में डाप्टर प्रभाव पर जान से है वान माइनस चाहिए शुत्रवा तो आप जानते रहें यह सवाल पूछी नहीं जाती है तो सुत्रवा यहां पर देखो जरा निव का मतलब क्या है वेका आबृति वास्तविक्त और वी का मतलब श्रोत या प्रेच्छत जो देखता हो दोनों के वेक को भी से लिखते है और सी क्या है प्रकास का बेग कोई जाओ बेटा समझा रहा है जो सुत्र यूज होता है वो यह है देल्टा लिम्दा मारा पर वी अपान सी इंटु लिम्दा तो अपला विस्ता पर यह सूत्र पर सवाले आप दशागों प्रकास के मिलेंगे तो इस सुथ पर सवाल मेरेंगे और अब लोग सवाल पढ़ेंगे सेरील वाइज समझेंगे अपने आप आने ले देंगी दसी ग्यारा स्वाल हमने आपको बोला है तो वन टू आज एक तरब से बोले ये बेटा स्वाल हम लगवाएं तो बोले कोई एक बंदा बोले कोई कोशन बोलो पहला नूर ने हाँ देखे जरा प्रस्ण पढ़ रहे हैं सबी लोग धैन दीजेगा एक गतिमान मनुस्य को किसी इस्थिर स्रोत की ध्वानी का तारक्त्वा इस्थिर स्रोत कह दिया माने वियस जीरो हो गया एक गतिमान मनुस्य को इस्थिर स्रोत की ध्वानी का तारक्त पांच प्रत्षत गीरा हुआ लगता है उसके गत्य की चाल और उसकी दिसावता यह ध्वानी की चाल 330 मीटर पर सेकेंगा तो ध्यान देजेगा उन्हें सबीता ध्यान की चाल भी सरीकी जाती है 330 मीटर पर सेक और इस्थिर स्रोथ स्रोथ इस्थिर है विएस जीरोग है एंटाइस पांच परसेंट घीदा हुगा बने पांच प्रत्सेंट कमाबरती रतीज होती है पांच प्रत्सेंट घीदा है अब उने साजें सूत्र लगाए अपने आप आंसारा जाएगा बेता कोई डिस्थिर्बन्स नहीं होगा कौन साजूत लगाए देखो गतिमान कह रहा है गतिमान मनुष्य मने सुरोथा गतिमान है गतिमान सुरोथा को अब रिती घाटी विवड़ाब्त होती है इसका मतलब इनके बीच की दूरी बढ़ रही है ठीक है तो इनके बीच की दूरी बढ़ रही मतलब ये इसी तरब कौन सा सूथ लगेगा एंडायस बराबर एंड दूर जा रहे हैं वी माइनस वी यो अपान वी वी यस नहीं रिखेंगे क्यों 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 कि वी यस इस्तिर है जिरो हो अब इसे भी मार लग देटा एंडायस की जगा वी माइनस एंसे एंसे खड़ गया तो पाच अकम बाद विस हम में सौ वी अकम वी बराबर वी सबी माइनस वी सबी यो उसमी इधार आगया और वो अधार और नई सबी बराबर वी सबी यो कि ठीक है यह इधर लाए वी यो बराबर वी यो बराबर वी यो बराबर तो वी यो बराबर आगया काट पीट सकते हैं उड़ा करके दो से भाग दे दीजिए कोई दिक्कत बेटा कर सकते हो 16.5 जितना भी आए इतन सब्सक्राइब ठीक है उड़ा करके भाल दे लिजेगा अगला प्रस पढ़ो जब कोई इंजन किसी शुरूता से दूर जाता है कोई इंजन मनिद्वनी शुरूता से दूर जाता है इधर जाता है इसको बनाए और इस्ति शुरूता इस्ति शुरूता वाली वी यो जी रोग ठीक है निए तो इंजन के सिटी का अब्रिती वास्तिवी का अब्रिती के इंडैस बराबर छे वटा साथ है यहां सुस्मी चाल वायव की तेंसो पिर्वायवे धौर की तेंसो देश नीचा पड़ सकें प्यारे बच्चों सुच क्या होता इंडैस बराबर यहां वी अपार वी प्लस भी यहां देखो भी यह नहीं देखे और इसका जिसा चुक्ति उद्हारा बदल दीए प्लस कर दीए यहां प्लस कर दीए यहां अगर दो बिटा च्छा बटा साथ एंड बराबर एंड वी यपार एंड सेंड इसे नहीं हो दो साथ वी बराबर क्या भी कर दो साथ वी में भी घड़ गया है अपने को भी यस से लिए कोई डाउट बेटा समझ है अगला पड़ो यह सवार पिकनिकल है इंपोर्टेंट भी है बड़ी भी है ठीक है पढ़ें एक मोटर कार 72 किलो मीटर पदिघंटा की चाल से एक चौराहे की ओर आ रही है उसके हान के ध्वन की अवरिती चौराहे पर खड़े सिपाई को दो सौ साथ हर्ट सुनाई देती है तो मोटर कार यहां पर जो है ध्वनी सुरूत है और कितने चाल से हैं भातर किलो मीटर पर धिघंटा मोटर कार चौराहे की ओरा रही है मने मोटर कार नवश्रूत है और सुरूता की ओर पार है गया वाक्तर किलोवीक्टर कवरिगंता एक किलोविकर पर घठा बराबर पांत गटे क्वाट और 1 गज्ते तरग पर सके kicks ना, उरस्ट के जिए, बूस्त मीकर पर पर सके कंप livelihood वे शुरो कि सि 260 हर्ज मिलती है उसको सुनाए देती है वास्तु काप्रती बताओ 332 मीटर पर सके जाए यहीं ने बताना है चाल उठानी की 332 मीटर अब तो समझ गहें सब समझ गहें ने सूत लगाते एंडेस अलाबर एंड वी ओ मत लिखना वी अपाल वी माइनस मजाया आगे बहूं पिएंड डायस की जगा है वी की जगा है वी यस तो 270 पराबर एंड बुड़े तीन सो बत्तिस बता तीन बत्तिस गए गए नहीं मालोगे तो यह पराबर एंड दो सु साथ पुरे कोशे नमर चार पढ़ते हैं द्यान सुनिएगा एक इन्यन बारा सो चालिस हर्ज आवरती किस सीटी वगाता हुगा कोई इन्यन है सवाल समझोगे तब ही नहीं तो माइनस प्लस गलत हो जाएगे तो उत्तर नहीं मिलेगा बारा सो चालिस हर्ज आवरती की सीटी बजाता हुगा नब्बे किलो मिटर पत घंटा के बेट से पहाड़ी की ओर जा रहा है तो मतलब ये स्रोत है स्रोत की वास्त्वी कावरिती बारा सो चालिस हर्ज है और स्रोत की चाल भी दिया है कित्त दिया में तर नब्बे किलो मिटर पत घंटा साथी लोग समझने प्रियास करो नब्बे गुडे पाँज बटे अठारा अठारा पच्चे नब्बे पच्चब पच्चीज पच्चीज मीटर पर सेकेंड एक असपष्ट प्रतेजवानी डाइवर को सुनाई देती है देखो यहां टेक्निकल हो गया यहां समझो ने सब टेक्निकल ही हो गया बेटा कि जैसे इंजन है इंजन की आवाज गई तो गई पहले कहां गई बहारी पाई तकराई वही आवा चывать जब सुनाई देती है तो यहां चुछ सुनाई देती है और इसकी विचाल ही हो गयी वहां से जो आ रही है फहले यहां से जो फॉन उतपर गुई पहारी पर लड़ेगी तो वहां कि साब्रितिक ध्क्षर यहां ने समझें जैसे इनियन है यह चल रहा है यहां कहीं पहारी है भैल से देखो तो जब यहां से आवर्तियन है तो यह आवाज यहां जाके लड़ी तो यहां कुछ आवर्तिय पता लगेगी पहारी पर कितनी आवर्तिय हैं पता कर सकते सूथ कर प्रियोग करें यह सुरोता मालने पहारी को, पहारी को सुरोता मालने इस्तिर है, तो इस आवरती तरंगे यहां पहारी की तरंगे आईए, कितनी आवरती यहां पर हुई पता लग जाएगा, फिर उसके बाद यहीं जोगा ध्वानी इधार आएगी, ठीक है, तो ध्वानी इधार आएगी इ तो फिर जो आएगा उत्तरपसा लगेगा समझ नहीं बार रिक निकल हो गई है इंजन से उत्पण्द भानी जब पहारी से ठकराए तो आब रिटी एंडायस अब इस केस में सूत्र याद करूं याद वी माइनस वी ओम कहीं होता है लेकिन यहाँ पार ही इस्थी रहे अपार वी माइनस वी यस्थी शुरूता गतिनाए ठीक है यह उत्तर नहीं होगा याद मानेट बारह सो चालीस वी मतलब भन की चाल तेन सुपार जिस हाँ माइनस तो बारह सो चालीस बाटे यह बाटे तो चीज दे जी रहे जी रहे एक ते चाल को अब स्थाइब शार पर चालीस बीज स्थे बारह जोई चाल आप तेरा शालिस माले अब तेरा सालिस हर जाब रहती तर यहां मन बिले यह उत्तर नहीं होगा यहां से द्वानी यहां आए तो फुराती द्वानी है तो पुराती द्वानी कहा लानी है यहां से यहां रखने तो यहां पर यह अंडैस बराबर तेरा सुचालिस द्वान के चाल तो 325 है रहेगी लेकिन यहां यह पर शुरता इस्ति है क्योंकि पहारिया द्वान शुरत हो गई है और यह शुरता गथिमार नहीं है है शुरूता शुरूत की और गतिमाण है कि माइनस करें कि या प्रस्रोता दोनों एक ही डाशन लें यह उल्टा आए यह शुरूता की और आज़ा है ठीक है यह शुरूता है और यह शुरूता है यह इसको ऐसे जाना चाहिए था अधिक है फार्वुले बार रहते है क्या होता है यह वी थीक है वी यह सीरो को क्या कोई डाउट विक्ता है बालू रखे चलो बासमर में आ रहे हैं यह अधा वी केतना है वी हो कितना अधिक है अब मायगा स्यूज हो गया अधिक है मायगा स्यूज कर लेंगा अधिक है अधिक है अधिक है अधिक कर लिजेगा नौट करो अगला क्या बेटा पताना कहां बोले अग्या बोले बिटा इदी पिसोटा कि गदिमा को लिक्रोज कि दो नी की आबाद के आदिशी वाद के आदिशी वाद के आदिशी की पार रता जादा उचा रहे हैं लगा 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 लगाद के आदिशी को